Hey guys, welcome back to another exciting video अगर आप Windows 11 इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हैं अपने computer में और वहाँ पे error शो कर रहा है TPM 2.0 error या फिर आपके साथ error ये शो कर रहा है कि processor isn't supported तो इन दोनों error का जो solution है वो easily इस video में मैं आपके साथ share करने वाला हूँ बहुत ही easy process है दोनों process करके आप अपने error जो है उसे solve कर सकते हैं अगर आपका computer जो है 2017 से पुराना है तो इस वज़े से processor isn't supported की error आ रही है तो पहले इस video में मैं आपको TPM 2.0 की error शो करूँगा कि उसे किस तरीके से solve कर सकते हैं फिर उसके बाद मैं आगे शो करूँगा के processor isn't supported की जो error है उसे किस तरीके से solve कर सकते हैं तो चली बिने किसी देरी के इस video को शुरू करते हैं अगर आप Windows 11 इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हैं और आपके laptop में error शो कर रहा है TPM 2.0 error या फिर secure boot error अगर आपके computer में TPM chip है तो BIOS में जाके इसे आप enable कर सकते हैं और secure boot को भी enable कर सकते हैं अगर आपके computer में TPM chip नहीं है तो आप इसे bypass कर सकते हैं installation के process में बाइपास करना बहुत ही असान है आपको bootable pen drive बनानी है Windows की जब bootable pen drive बन जा है तो description box में एक file का link दिया हुआ है वहाँ से उस file को download कर लिए download करने के बाद extract कर लिए जब extract हो जाए तो आपको cmd यानि के command prompt को administrator में खोलना है administrator में खोलने के बाद वहाँ पी लिखना है आपको gp update और इसे run करना है जब gp update successfully हो जाए इसके बाद bootable pen drive में जाई है sources में जाई है तो वहाँ पे आपको दो error शो कर रहा होगा एक processor not supported और दूसरी tpm 2.0 error processor not supported के लिए आपको बहुत ही simple सा एक process करना है आपको अपनी windows 11 की bootable pen drive में जाना है वहाँ पे sources वाले folder के अंदर जाना है और वहाँ पे आपको एक file देखनी है appreceres.dll इस file को आपको delete कर देना है delete करने के बाद आप windows 11 का setup run करेंगे administrator mode में वहाँ पे आपको सबसे पहला option शो करेगा change how setup download updates इस पे click करना है उसके बाद यहाँ पे not now का option select करना है फिर next करना है फिर आपकी windows 11 install होने का जो process है वो शुरू हो जाएगा और windows 11 बिना किसी परशानी के install हो जाएगी